कोई भी कार्य शुरू करने से पहले हम मुहूर्त निकालते हैं। शुभ मुहूर्त में ही वो कार्य करना हमारे लिए बेहद ही अच्छा रहता है। लेकिन आपने ये समझा है, कभी आपने समझने की कोशिश की है कि मुहूर्त का महत्व क्या है? आखिर हम शुभ मुहूर्त में ही कोई कार्य क्यों करते हैं? नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे बेहद ही खास कार्यक्रम VEDIC GURU में और मैं हूं आपके साथ उपेंद्र कौर। दर्शकों, जैसे कि मैंने कार्यक्रम के पूर्व में बोला कि मुहूर्त का महत्व क्या है, आखिर हम किसी भी कार्य को शुरू करने से पहले मुहूर्त क्यों निकालते हैं, आज इस कार्यक्रम में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको जानकारी प्रदान करेंगे ग्रहों के बारे में और ये सब चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारी बेहद ही खास मेहमान। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Astrologer Aarti Anreja जी की। तो आइए सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार उपेंद्र जी।
जी नमस्कार। जैसे कि मैम मैंने अपने दर्शकों को पहले अवगत कराया कि आज हम इस कार्यक्रम के माध्यम से मुहूर्त के बारे में चर्चा करेंगे कि मुहूर्त का क्या महत्व है। ये इस विषय पर मैं आपसे ज़रूर चर्चा करना चाहूँगी, लेकिन उससे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि आपने एस्ट्रोलॉजर बनने की कैसे सोची, ये सफ़र आपका कैसा रहा और ये शिक्षा आपने कहाँ से प्राप्त की?
जी ज़रूर, मुझे ये बताने में बड़ा अच्छा लगेगा क्योंकि ये एक बड़ी डिफरेंट सी जर्नी रही मेरी।
हम्म।
आज से सात आठ साल पहले मुझे ऐसा लगा कि कुछ तो है इस ब्रह्मांड में जो काम करता है, कुछ तो ऐसा है जो पहले से फिक्स है, कुछ तो ऐसा है जो हमें चला रहा है, लेकिन वो क्या है पता नहीं। कभी भी कुछ बुरा होता था तो हम फटाफट एस्ट्रोलॉजर के पास चले जाते थे और हम बेस्ट से बेस्ट एस्ट्रोलॉजर ढूंढते थे कि वो हमें बताएँ कि अब क्या होने वाला है या ये जो हो गया इसका क्या इम्पैक्ट आएगा, अच्छा टाइम कब आएगा, बुरा टाइम कितने टाइम के लिए है। तो जितने भी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते थे सब लोग अलग-अलग बताते थे और उसमें से कुछ चीज़ें सभी की होती थी, पर ये समझ नहीं आता था कि ऐसा क्या है जो वो एक पेपर के ऊपर रखकर चार बारह खाने बनाकर कुंडली में देखकर बता देते हैं, हमारी लाइफ के बारे में कोई और कैसे बता सकता है। तो एक क्यूरियोसिटी जागी, धीरे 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 जर्नी स्टार्ट की मैंने, थोड़ा थोड़ा समझना शुरू किया उन लोगों से कि आप क्या देखते हैं। उन्होंने उस वक्त बताया जी ये ग्रह होते हैं, कुछ लोग कहते हैं नक्षत्र होते हैं, कुछ लोग कहते हैं ये घरों के बल पे हम बता देते हैं। तो वो जो कन्फ्यूजन था और खुद के साथ एक सवाल था कि मेरी लाइफ के बारे में मुझे जानना है, खुद जानना है, खुद रिसर्च करके खुद समझ के जानना है, क्योंकि मैं किसी और की बात कैसे मानूं, वो भी आधी होती हैं और आधी नहीं होती, तो वो आधी क्यों नहीं होती और आधी क्यों हो जाती हैं। तो ये सब छोटे-छोटे क्वेश्चन थे जिनके आंसर ढूंढने के लिए मुझे फिर इस दिशा की तरफ बढ़ना पड़ा और मैं एस्ट्रोलॉजी में आई धीरे धीरे धीरे। फिर मैं All India Institute of Occult Science में आई, वहाँ से मैंने अपनी जर्नी शुरू की और काफ़ी कुछ जानने का मौका मिला मुझे वहाँ से।
बिल्कुल, बहुत अच्छा लगा आपके इस सफ़र के बारे में सुनकर, किस तरह से आपकी इस जो जर्नी आपकी शुरू हुई और कैसी आपकी इसमें रुचि बढ़ी। चलिए इसी के साथ आज के विषय पर हम चर्चा करना चाहेंगे। मुहूर्त को लेकर मैं आपसे चर्चा करना चाहूँगी।
जी।
सबसे पहले ये जानना चाहूँगी, मुहूर्त है क्या?
उपेंद्र जी, मुहूर्त एक ऐसा वक्त होता है जिस वक्त में एक पर्टिकुलर काम को करने की शक्ति होती है। इस ब्रह्मांड में हर तरह की शक्ति है और हर तरह की ऊर्जा काम करती है और उसी तरह की ऊर्जा के अकॉर्डिंग उसी तरह के काम भी होते हैं, कार्य भी होते हैं। कुछ सॉफ्ट काम होते हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग होते हैं। जैसे हमें किसी के ऊपर अटैक करना है, किसी से लड़ाई जंग छेड़नी है, तो उसके लिए एक अलग मुहूर्त है। लेकिन अगर हमें लक्ष्मी पूजन करना है तो उसके लिए एक अलग मुहूर्त है। हम एक मुहूर्त पे सारे काम नहीं कर सकते। तब हमारे ऋषि मुनियों ने वेदों के वेदों की रचना की, वेदों को आगे बढ़ाया और एनालाइज किया कि कौन से टाइम में कौन सा काम करने से हमें उसका मैक्सिमम रिजल्ट प्राप्त होगा। उन्होंने जो लेयर्स ऑफ एनर्जी हैं उसमें से ये देखा कि इस वाले टाइम में ये वाला काम करेंगे तो इसका हमें मैक्सिमम रिजल्ट मिलेगा। जब मैं बात करती हूँ मैक्सिमम रिजल्ट की, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि उस टाइम के अंदर सिर्फ पॉजिटिव एनर्जी नहीं होती, उसको चलाने के लिए एक नेगेटिव एनर्जी भी होती है। क्योंकि जिस पल ब्रह्मांड की रचना हुई उस पल नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों एनर्जीज ने मिलके इस पूरे ब्रह्मांड की रचना की और तब जाके हमारा ये जिसको कहते हैं पृथ्वी लोक बना और बाकी के लोक लोक भी बने।
बिल्कुल, बहुत अच्छा लगा ये आपसे जानकारी प्राप्त कर कर। आपने बोला कि मुहूर्त जो है अलग-अलग प्रकार के होते हैं, मतलब हमें कोई भी कार्य जब हम करते हैं तो अलग मुहूर्त निकाले जाते हैं, तो क्या मुहूर्त के कोई प्रकार है और अगर प्रकार है तो क्या-क्या नाम है इनके?
जी। जी उपेंद्र जी, मुहूर्त के वैसे तो बहुत सारे प्रकार हैं, लेकिन मैं आपको सभी प्रकारों के बारे में नहीं बता पाऊंगी क्योंकि समय हमारे पास थोड़ा सा कम है। तो मैं आपको बताती हूँ, जैसे हमें शादी करनी है तो उसके लिए एक अलग मुहूर्त होता है। शादी हमारी स्टेबल रहे, हमेशा चले, लॉन्ग लॉन्गेविटी हो और उसमें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए, तो उसको हम अलग तरीके से देखते हैं। बेसिकली मुहूर्त हम नक्षत्रों के आधार पर निकालते हैं। और अगर हमें गृह प्रवेश करना है तो उसमें बढ़त होनी चाहिए, हमारी घर में शांति होनी चाहिए, चीज़ें बढ़नी चाहिए, अच्छी अच्छी चीज़ें, पॉजिटिविटी ज़्यादा होनी चाहिए, तो गृह प्रवेश के लिए हमारा अलग मुहूर्त होता है। यही लक्ष्मी पूजन करना है, घर में लक्ष्मी पूजन करना है तो उसका एक अलग मुहूर्त होता है, ऑफिस में लक्ष्मी पूजन करना है तो उसका एक अलग मुहूर्त होता है।
घर में जो हम लक्ष्मी पूजन करेंगे वो हम स्थायी लक्ष्मी के लिए करेंगे, ताकि हमारे घर में लक्ष्मी माता हमेशा वास करें, स्थिर रूप से रहें घर में। और जब हम वही लक्ष्मी पूजन ऑफिस में करेंगे तो हम उसके लिए चर चर नक्षत्र वाले उसमें लेंगे, ताकि हमारा जो आ, मनी का ट्रांजैक्शन है वो आता जाता रहे और जब भी आए तो बढ़कर आए। ओके, एज ए इन्वेस्टमेंट हमारा जो बिजनेस है वो ग्रो करे और आगे बढ़े, इसलिए उसका ऑफिस के ना मुहूर्त का अलग टाइम होता है और घर के लक्ष्मी पूजन का अलग टाइम होता है।
बिल्कुल, बहुत अच्छे से हमने ये समझा और जाना। लेकिन मेरा एक प्रश्न यहाँ पर ये आया, आपने ग्रहों के बीच में बात की, तो मेरा प्रश्न यहाँ पर आपसे ये है कि क्या मुहूर्त का हमारे ग्रहों से भी कुछ ताल्लुक है, यानी कि संबंध है कि हमारे ग्रहों के अनुसार जो है मुहूर्त निक, निकलता है?
हाँ जी उपेंद्र जी, ग्रह नक्षत्र ये सब आपस में इंटरकनेक्टेड हैं।
जी।
एक के बिना दूसरे का अस्तित्व नहीं है, दूसरे के बिना पहले का अस्तित्व नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
तो इन दोनों का हमारी लाइफ में, हमारे जीवन में और इस पूरे ब्रह्मांड में बहुत ज़्यादा महत्व है।
बिल्कुल, कई बारी हम ऐसा देखते हैं कि शुभ मुहूर्त में ही ये कार्य करना चाहिए, मुहूर्त निकल गया है तो ऐसे में आपको दुष्परिणाम देखना मिल सकता है। तो शुभ मुहूर्त से क्या तात्पर्य है, और बाय चांस अगर हमने वो शुभ मुहूर्त के अलावा वो कार्य कर दिया, शुभ मुहूर्त निकल गया और हमने वो कार्य कर दिया, तो ऐसे में क्या परिणाम हमें देखने को मिल सकते हैं?
जी उपेंद्र जी, शुभ मुहूर्त का मतलब ये होता है कि जो टाइम हमने चूज़ किया, जिस टाइम पे हमने अपना कार्य आरंभ किया, उस पर्टिकुलर टाइम में उस इवेंट को मैक्सिमम पॉजिटिव एनर्जी देने की क्षमता थी। जैसे ही वो टाइम आगे जाता है तो उसकी क्षमता उतनी उतनी कम हो जाती है। मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आपने अगर कोई मुहूर्त पाँच मिनट लेट कर दिया तो आपको बहुत ज़्यादा दुष्परिणाम झेलने पड़ेंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। हमें ये वाला थॉट नहीं रखना चाहिए। लेकिन हाँ, जो मुहूर्त निकल गया उसकी पॉजिटिविटी में, उसके शुभ परिणामों में थोड़ी कमी ज़रूर आएगी, क्योंकि उस टाइम को आपने मिस कर दिया। अगर आपने वो पर्टिकुलर कार्य, वो पर्टिकुलर काम उसी टाइम, उसी क्षण किया होता तो उसका रिजल्ट सुपर से भी ऊपर आता।
बिल्कुल, अक्सर हमने ये भी देखा है कि कभी जब हम कोई कार्य करना चाहते हैं तो उसके लिए हम जब मुहूर्त निकलवाते हैं तो ऐसे में जो मुहूर्त हमें बताया जाता है उसमें हमारा मस्तिष्क ये कहता है कि अरे नहीं, हमें ये वाला मुहूर्त नहीं चाहिए, हमें तो इससे पहले का चाहिए या इस दिन का हो जाए। तो ये कैसे वर्क करता है?
देखिए, अगर आप कहते हो अपनी कंफर्ट के अकॉर्डिंग आपको मुहूर्त चाहिए, तो वो फिर हम बेसिकली पंचांग को देख के, दिन को देख के, योग को देख के, नक्षत्र को देखकर बताते हैं। ठीक है, आपके अकॉर्डिंग इस टाइम से इस टाइम पीरियड में ये वाला नक्षत्र बेटर है, ये योग बेटर है, ये करण बेटर है, इस टाइम पे आप ये कार्य कर लीजिए, आपको इसमें प्रॉफिट हो सकता है। लेकिन अगर आपको जो काम करना है और उसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आप चाहते हैं ग्रह नक्षत्रों से, तो फिर आपको टाइम भी देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसके बाद जो एक्यूरेट मुहूर्त आपके काम के अकॉर्डिंग, आपके काम को फलित करने के लिए निकलेगा, वो निकलेगा आपके जन्म कुंडली को लेकर, आपके तारा बल को लेके, फिर डेज़ को लेके कि आने वाले कितने टाइम में वो तारा बल, वो टाइम, वो समय उस दिन पूर्ण होगा, उस दिन उसमें सबसे ज़्यादा एनर्जी होगी अपने कार्य को फलित करने की। जो वो मुहूर्त निकलेगा उसमें आपको आ, अपने कार्य को फलित करने की हंड्रेड परसेंट एनर्जी मिलेगी।
बिल्कुल, ये तो हमने बहुत अच्छे से आपसे जानकारी प्राप्त की और मैं अपने दर्शकों से भी कहना चाहूँगी कि आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको प्रदान कर रहे हैं, तो इस कार्यक्रम को आप ध्यानपूर्वक अवश्य ही देखिएगा, क्योंकि इस कार्यक्रम के माध्यम से जो बातें आपको बताई जा रही है, जो जानकारी आपको दी जा रही है, वो बेहद ही बहुमूल्य है। तो ऐसे में आप इस कार्यक्रम को अंत तक ज़रूर देखिएगा और कार्यक्रम को ध्यानपूर्वक ज़रूर देखिएगा। अधिक जानकारी के लिए आपके सामने डिटेल्स जो है फ्लैश की जा रही हैं टीवी स्क्रीन पर, तो आप इन डिटेल्स को अपना सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैम, जैसे कि हम मुहूर्त की बात कर रहे हैं, डेज भी हम देखते हैं कि टाइमिंग तो बताई ही जाती है कि ये समय उचित है, लेकिन क्या अगर हम डेज की बात करें तो डेज भी इसमें महत्वपूर्ण होते हैं। जैसे कि रविवार का दिन अगर हो तो ये इससे ये फल मिलेगा, सोमवार का दिन का मुहूर्त ये फल देगा। मतलब इस विषय पर मैं आपसे जानना चाहूंगी।
जी हाँ उपेंद्र जी, ये हमारी लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जो आजकल की जनरेशन बहुत ज़्यादा मिस कर रही है।
जी। जी।
हमारे पूर्वज जो हमारे दादा दादी थे वो इन चीज़ों को फॉलो करते थे, इनके गुड रिजल्ट्स भी उनके आगे आए। लेकिन जो बीच का टाइम आया जब वेस्टर्न कल्चर में हमने अपने आप को ढालना शुरू किया, उस वक्त फिर हमने लॉजिक लगाने शुरू किए, पूछना शुरू किया। और पूछना तब शुरू किया जब हमारे ऊपर वाली जनरेशन को उसके रीज़न्स पता ही नहीं थे। क्योंकि हमारे दादा दादी के टाइम पे अगर कोई किसी को कुछ कह देता था वो उसको फॉलो कर लेता था, लेकिन उनके बाद वाली जनरेशन, अब जो हमारी वाली जनरेशन है उसमें सिर्फ कहने से फॉलो कोई नहीं करता, उनको लॉजिक चाहिए और लॉजिक हम जिनसे पूछ रहे थे उनको कुछ पता नहीं। तो हमने ये वाला पार्ट मिस कर दिया, जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे जीवन में हर डे का अपना एक पर्टिकुलर महत्व है, एक पर्टिकुलर इम्पोर्टेंस है।
जी।
अब हम शुरू करते हैं सूर्य से। रविवार, रविवार वाले दिन पूरी एनर्जी सूर्य की होती है। कहा जाता है जिस पल ब्रह्मांड की रचना हुई, जिस पल पृथ्वी की रचना हुई, वो रविवार का दिन था। सूर्य से रचना हुई और रविवार को पृथ्वी की रचना हुई।
यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा रोकना चाहूँगी, जैसे कि आपने रविवार की बात की, तो यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि रविवार का महत्व क्या है?
जी उपेंद्र जी, रविवार को हमें अगर किसी डॉक्टर से कंसल्ट करना है तो हम कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो सूर्य हैं वो एक चिकित्सक के रूप में हमारा कार्य करते हैं, हमारे लिए कार्य करते हैं। जब हम लो फील करते हैं, जब हमारी बॉडी में पेन होता है विंटर्स में और हम थोड़ी देर के लिए धूप में चले जाएं तो हमारी बॉडी वापस से एक्टिव हो जाती है, पेन चला जाता है। सनलाइट हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो सूर्य एज अ डॉक्टर काम करते हैं और अगर हमें अपनी हेल्थ के रिगार्डिंग कुछ प्लान करना है, हेल्थ टेस्ट कराने हैं, चेकअप कराना है, डॉक्टर से मीटिंग करनी है, तो अगर हम संडे को करते हैं तो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। और सूर्य हमारा गवर्नमेंट भी है, राजा है, तो यदि हम गवर्नमेंट के काम, सरकार के कोई से भी काम हम संडे को इनिशिएट करें तो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल होगा।
हम्म। जी, यहाँ पर आपने रविवार की बात हमें बताई कि रविवार का महत्व क्या है, ये सूर्य से ताल्लुक़ रखता है, इसका संबंध सूर्य से है। अब मैं सोमवार के बारे में आपसे जानना चाहूँगी कि सोमवार किस ग्रह से संबंधित है और इसका क्या महत्व है?
जी, सोमवार हमारा चंद्रमा से संबंधित है और सोमवार का हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा महत्व है। चंद्रमा क्या है? माँ। माँ का काम क्या होता है? नर्चर करना, हमारे लिए फूड प्रोवाइड करना, हमें सही गाइडेंस देना।
हम्म।
हमारे संसार की प्रथम गुरु माँ होती है हमारी, हमें ज्ञान देना। इसलिए कहा जाता है अगर आप मंडे के दिन मेडिटेशन करें तो वो आपको बहुत इफ़ेक्ट देती है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट देती है। चंद्रमा सबसे ज़्यादा तेज़ प्लैनेट है। इस दिन आपको कोई सा भी काम जल्दी करना है, उसके जल्दी रिजल्ट चाहिए तो वो आप कर सकते हो। आपको अपने बॉस से बात करनी है और अपने फेवर में रिजल्ट चाहते हो तो आप मंडे को कर सकते हो इजीली।
ये तो बहुत अच्छी हमें बात आज पता चली। तो जो भी अभी नौकरी कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत ही टिप अच्छी उन्हें मालूम चली है कि अगर आप अपने बॉस से अपनी कोई बात मनवाना चाहते हैं तो मंडे उनसे ज़रूर बात कीजिएगा, आपको ज़रूर इसका लाभ मिलेगा, ऐसा मैम का कहना है। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। मैम, जैसे कि आपने संडे की बात की, मंडे की बात की, अब ट्यूसडे के बारे में जानना चाहूँगी।
जी हाँ, अब जैसे कि ट्यूसडे को अगर हम हिंदी में बोले तो मंगलवार।
हम्म हम्म
जी, मंगलवार एक सेनापति है। मंगल की एनर्जी फाइटर की एनर्जी है, एक्शन ओरिएंटेड प्लैनेट मंगल है। तो यदि अगर आप मंगलवार को कोई स्पोर्ट्स ज्वाइन करें, जिम ज्वाइन करें, तो आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। आप आर्मी के फॉर्म्स भर सकते हैं। आप मंगलवार को एनर्जी से रिलेटेड कोई सा भी काम कर सकते हैं। आप सर्जरी प्लान कर सकते हैं। अगर आपके घर में, आपकी फैमिली में या आपके नियर एंड डियर की कोई सर्जरी है तो किस तरह से होगी, कैसे होगी, ये आप प्लान कर सकते हैं।
बिल्कुल, बहुत अच्छी। और मंगल ग्रह का जो संबंध होता है वो हमारे हनुमान जी से होता है शायद, इसलिए क्या ये बलवान है ये?
जी। जी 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 जी, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। आपने कई बार सुना होगा कि मंगलवार की जो इवनिंग होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
हम्म। जी।
अगर कोई इंसान लो फील कर रहा है, कोई बीमार है या किसी को ऐसा लग रहा है कि वो थोड़ी नेगेटिव एनर्जी के उसमें है, तो उसको सजेस्ट किया जाता है कि आप मंगलवार वाले दिन शाम को हनुमान मंदिर जाएं और वहाँ से उनके दाहिने पैर के अंगूठे का तिलक करें, तो फिर आपको उससे बेनिफिट होगा।
हम्म हम्म। राइट। राइट। हम्म हम्म। यानी कि जो ये डेज हैं वो भगवान जी से भी हमारे रिलेट करते हैं और बाकी भी इनका काफ़ी महत्व रहता है ग्रहों से संबंधित भी।
जी। जी बिल्कुल, हमारा पूरा जीवन इन्हीं से कनेक्टेड है।
जी बिल्कुल, बहुत सुंदर बात। अब बात करना चाहूँगी वेडनेसडे को लेकर, यानी कि बुधवार को लेकर, कि बुधवार का क्या महत्व है और ये कैसे हमारे जीवन पर अपना प्रभाव डालते हैं।
जी हाँ, बुधवार जैसे कि हम नाम से ही जान रहे हैं, बुध यानी कि मरकरी, मरकरी यानी कि इंटेलिजेंस। किसी से भी कम्युनिकेट करना है, किसी को भी आपको अपनी बात बहुत अच्छे से समझानी है और ऐसे समझानी है कि वो बस आपकी बात को काटे ना और आपकी बात को ओके कर दे, तो उसके लिए वेडनेसडे बेस्ट है। और अगर अपने बिजनेस से रिलेटेड कोई प्रोजेक्ट डिस्कस करना है, कुछ बिजनेस डील करनी है, तो आप बुधवार को कर सकते हैं, वो बहुत बेस्ट रहता है।
बिल्कुल, अब हमने बुधवार के महत्व को भी जान लिया। अब इसी के साथ क्रमानुसार आगे बढ़ूंगी डेज के में और आपसे थर्सडे के बारे में जानना चाहूँगी, यानी कि वीरवार से संबंधित जानकारी प्राप्त करना चाहूँगी।
जी, जैसा कि हम थर्सडे कह रहे हैं, थर्सडे यानी गुरु, गुरु का वार। हमारे पूरे जीवन में सही दिशा के लिए गुरु ही हैं, गुरु ही हैं जो हमें आगे बढ़ाते हैं और एक सही दिशा देते हैं। तो गुरुवार के दिन अगर आप अपने टीचर्स से मिलें और उनकी ब्लेसिंग्स लें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। गुरुवार के दिन अगर आप कोई क्लासेस ज्वाइन करना चाहें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। गुरुवार के दिन अगर आप कोई नॉलेज लें तो वो आपकी लाइफ में बहुत कुछ प्लस कर सकता है।
बहुत सुंदर मैम, जैसे कि आपने बताया कि बुधवार जो है, अगर हम देखा जाए तो डेज जो है हमारे ग्रहों से रिलेट कर रहे हैं। बुधवार देखा जाए तो बुध ग्रह से रिलेट कर रहा है ना, गुरुवार देखा जाए तो ये हमारे गुरु ग्रह से रिलेट कर रहा है।
जी जी जी
तो अब शुक्रवार के बारे में जानना चाहूंगी, ये क्या ये भी हमारे किसी ग्रह से रिलेट करते हैं और इसका महत्व क्या है?
जी हाँ, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, शुक्रवार यानी शुक्र ग्रह, वीनस ग्रह, इसका हमारे जीवन में बहुत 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 ज़्यादा महत्व है। इवन हर एक प्लेनेट का हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा महत्व है, लेकिन आजकल के टाइम पे लोग शुक्र को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो लग्जरियस प्लेनेट है, लग्जरी को रिप्रेजेंट करता है, आपकी लाइफ में लव को रिप्रेजेंट करता है। शुक्रवार के दिन यदि आप किसी को प्रपोज करना चाहें तो आप कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन अगर आप किसी को डेट करना चाहें तो आप कर सकते हैं।
बिल्कुल मैम, बहुत अच्छी जानकारी आज इस कार्यक्रम के माध्यम से आपसे हमें प्राप्त हो रही है। देखिए दर्शकों, आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम चर्चा कर रहे हैं डेज को लेकर, आपके ग्रहों को लेकर, मुहूर्त को लेकर। बहुत ही विशेष जानकारी आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको प्रदान कर रहे हैं। अभी तक आपने संडे टू ले संडे से लेकर फ्राइडे तक के बारे में जाना कि आखिर इन डेज का क्या महत्व है और किस तरीके से आपके लाइफ में वर्क करते हैं। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और हमारे अंतिम दिन यानी कि शनिवार के बारे में अब मैं आपसे जानना चाहूंगी।
जी, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, शनिवार यानी शनि ग्रह। शनि ग्रह से शनिवार रिलेटेड है। शनि ग्रह हमारे कर्म फलदाता, जिनसे पूरी दुनिया डरती है।
इस दिन यदि हम किसी कार्य को पूरा करना चाहें, किसी कार्य को ख़त्म करना चाहें, मान लीजिए आपको होम लोन आपने लिया हुआ है और उस दिन अगर आप वो ख़त्म करना चाहते हैं तो वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
कोई कोर्ट केस, कोई सेटलमेंट करनी है जिसको आप परमानेंट ख़त्म करना चाहते हैं, वो कार्य आप शनिवार के दिन कीजिए ताकि वो आपको दोबारा ना करना पड़े।
बहुत ही अच्छी जानकारी आज हम इस कार्यक्रम के माध्यम से प्राप्त कर रहे हैं मैम के द्वारा। देखिए दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से भी आपने जाना मुहूर्त के महत्व को लेकर और किस तरह से डेज जो है आपकी लाइफ में वर्क करते हैं, किस दिन आपको कौन सा कार्य करना चाहिए जिससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो इन बातों को आप अपने जीवन में ज़रूर अपनाइएगा और फिर देखिएगा कि आपको कितना लाभ देखने को मिलता है। अब मैं आपसे ग्रहों से संबंधित जानकारी प्राप्त करना चाहूँगी। अक्सर हम ये सुनते हैं कि आपके ग्रह जो है उच्च का फल आपको प्रदान कर रहे हैं या आपके ग्रह जो है नीच के हैं, इसलिए आपके जीवन में जो है दुष्परिणाम आपको मिल रहा है, नकारात्मक फल आपको मिल रहा है। तो इससे संबंधित अब मैं आपसे जानकारी प्राप्त करना चाहूंगी।
जी, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और हम ज़्यादातर ये समझ नहीं पाते कि ग्रह उच्च के क्यों हो जाते हैं और नीच के क्यों हो जाते हैं। या हमें जो ये लाइफ बर्थ मिलता है, जो हमें ये जन्म मिलता है, वो हमारे पूर्व कर्मा के आधार पर मिलता है। जो हमने पास्ट में कर्मा किए होते हैं उसके आधार पर हमें प्रेजेंट जन्म मिलता है और उसी के आधार पर हमारी कुंडली बनती है। उस कुंडली में बारह ग्रह होते हैं। बारह ग्रह में जिस ग्रह को जो स्थान प्राप्त हो वो वहाँ जाके बैठ जाता है। अब हमारे कर्मा के आधार पर किस ग्रह को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ और कौन सी राशि प्राप्त हुई, उसके आधार पर यह पता चलता है कि वो ग्रह उच्च का है, नीच का है या न्यूट्रल है। तो ज़्यादातर कन्फ्यूजन ये आती है कि सूर्य तो हमारे पिता हैं जी, वो उच्च के हैं तो ठीक है, लेकिन वो नीच के कैसे हो सकते हैं? पिता कभी अपनी संतान का बुरा करता नहीं, लेकिन पिता या माता की कभी कोई इंटेंशन नहीं होती कि वो अपनी संतान का बुरा करें। वो हमारे कर्मों के आधार पर ही वो परिस्थितियाँ, वो प्रारब्ध उत्पन्न होता है जिसके आधार पर वो अपनी जगह लेते हैं। जब हमारा सूर्य उच्च का होता है तो वो बहुत ज़्यादा हमें अच्छे परिणाम देता है, हमारी पूरी लाइफ में एनर्जी रहती है। क्यों? क्योंकि वो उच्च के होते हैं एरीज़ में। एरीज़ जहाँ से हम, जो हमारा लग्न है कुंडली का, वहाँ से सनराइज़ होता है, ईस्टर्न होराइजन। लेकिन जब सनराइज़ होता है तो वो उच्च का होता है, अपनी अथॉरिटिव पावर में होता है और उसके पास पूरी फ्रीडम होती है, पूरे राइट्स होते हैं किसी भी चीज़ को करने के लिए। वहाँ सूर्य का ही लॉ चलता है, इसलिए वो वहाँ उच्च का होता है। ठीक उसके अपोजिट साइड जब हम जाते हैं तो वो आ जाता है सेवन साइन, मतलब लीब्रा, तुला। तुला में जाते ही सूर्य अपने आप को वीक समझने लगते हैं। क्यों? क्योंकि तुला का जो साइन है वो तराजू है, और तराजू क्या है, कहाँ चलता है? मार्केट में।
जैसे ही एक राजा उठ के मार्केट में आता है तो उसको फेस करना पड़ता है कि वहाँ नेगोशिएशन हो रही है, वहाँ इक्वालिटी की बात हो रही है। आप जो भी हैं, आप अपने घर पर हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पर हैं तो आपको नेगोशिएट करना पड़ेगा। अगर मेरे पास कोई सामान सौ रुपये का है तो मैं सौ रुपये का ही दूंगा, तुम्हारे कहने से मैं उसको पचास रुपये का नहीं दूंगा। तो जब सूर्य को, एक राजा को एक ऐसी जगह जाकर डील करना पड़ता है जहाँ उसकी पावर, उसकी अथॉरिटी, उसकी पर्सनालिटी के कोई असर ही नहीं हो रहा है, वहाँ इक्वालिटी है, वहाँ लॉ है, तो वो ना थोड़ा सा वीक हो जाते हैं, उनको समझ नहीं आता। वो सोचते हैं एक वो जगह है जहाँ पे मैं जो कह देता था वही कानून हो जाता था, और एक ये जगह है जहाँ डेमोक्रेसी है, जहाँ मुझे इनके हिसाब से चलना पड़ेगा, मैं अपनी मर्ज़ी से कोई काम नहीं कर सकता, जो इस मार्केट का रूल है मुझे उसके अकॉर्डिंग ही काम करना पड़ेगा। तो ऐसे में सूर्य अपने आप को बंधा हुआ फील करते हैं और डेबलेटेड फील करते हैं, इसलिए वो तुला राशि में जाकर नीच के परिणाम देते हैं। नीच के भी क्यों? क्योंकि वो कर नहीं पाते अपने अकॉर्डिंग, इसलिए वो उसके अकॉर्डिंग परिणाम नहीं दे पाते।
हम अक्सर ये भी सुनते हैं कि समय के साथ जो है आपके ग्रहों की चाल बदलती है या फिर आपके ग्रह जो है अगर नीच में है तो वो उच्च स्थान पर आके प्रभाव देने लगते हैं। तो ये सब कैसे वर्क करता है? आपने बोला कि कर्म अगर अगर हमारे खराब है तो इसमें हमारे ग्रह जो है हमें दुष्ट परिणाम देंगे, नीच का परिणाम देंगे। तो क्या ये कर्मों से संबंधित है?
देखिए, चाल तो हमारे जन्म से ही बदलती है हमारे ग्रहों की। ऐसा कभी नहीं होता कि जो नीच के थे वो उच्च के परिणाम देंगे, नहीं।
जी।
एक घड़ी है, एक साइकिल है और इस घड़ी के नीचे बड़ी सारी लेयर्स हैं। जैसे हमारे सेवन चक्रास है, सेवन बॉडीज़ हैं, ठीक है, वो सब एक के ऊपर एक है। उसी तरह से हमारी जो कुंडली है, जो हमारा टाइम है, वो वक्त के साथ बदलता रहता है। इसमें होती है महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, इसलिए हमारे जो रिजल्ट हैं उनके परिणामों में भी बदलाव आता रहता है। जैसे जैसे दशा आएगी, अंतरदशा आएगी, उसी के अकॉर्डिंग रिजल्ट्स आएंगे। हमारी उम्र भी बढ़ेगी, वक्त जाएगा, अगला जो वक्त आएगा वो दूसरे ग्रह देंगे, उसके अकॉर्डिंग जो हमारे परिणाम हैं कभी एक से नहीं रहते, हमेशा अप एंड डाउन होते रहते हैं।
बिल्कुल, अगर हम चाहें अपने ग्रहों को बलवान रखना तो इसमें ऐसे हम क्या उपाय कर सकते हैं कुछ?
देखिए, अगर आप अपने ग्रहों को बलवान रखना चाहते हैं, उनको एनर्जी देना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि वो ग्रह क्या हैं। अगर मैं बात करूं जीवन की, तो हमारे जीवन में चारों तरफ हम अपने ग्रहों से ही रिलेट करते हैं, हम अपने ग्रहों के ही साथ बात करते हैं। और अगर हम वर्क प्लेस में भी हैं तो हम अपने ग्रहों के साथ बैठे हैं, हम अपने घर में भी हैं तो भी हम अपने ग्रहों के साथ बैठे हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर घर की बात करूं तो आपके परिवार में आपकी माँ भी हैं, आपके पिता भी हैं, आपके भाई भी हैं, आपकी बहन भी है, ठीक है, और आपके हस्बैंड भी हैं, फिर बच्चे भी हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अगर मैं सूर्य ग्रह की बात करूं तो वो पिता हैं।
ठीक।
अगर आप सूर्य ग्रह को बलवान रखना चाहते हैं, पॉजिटिव रखना चाहते हैं, तो आपको अपने पिता का आदर करना चाहिए, आपको उनकी आज्ञा में चलना चाहिए, उनकी डिग्निटी को कभी हर्ट नहीं करना चाहिए और उनके आदेश का पालन करना चाहिए।
जी। हम्म हम्म।
और अगर मैं बात करूं चंद्र ग्रह की, मून की, तो चंद्र ग्रह कौन है? आपकी माँ, आपकी माता। अगर आप अपनी माता का ध्यान रखें, उनके, उनकी पैरों की सेवा करें, उनकी हेल्थ का ध्यान रखें, उनकी बात मानें, तो आप अपने मून ग्रह को स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं। ठीक है। उसके बाद आपका भाई क्या है? आपका भाई मंगल ग्रह है। अगर आप अपने भाई के लिए केयर करें, आप अपने भाई का ध्यान रखें, एक बहन भाई का जो रिश्ता है उसको, उसके नियम, उसके धर्म का पालन करें, तो आप अपने मंगल ग्रह को स्ट्रॉन्ग करते हैं। बुध क्या है? बुध बहन बुआ बेटी। अगर आप बहन को प्यार दें, दुलार दें, बुआ को मान सम्मान दें, बेटी को संस्कार दें, लाड दें, प्यार दें, ठीक है, तो उससे आप अपना बुध ग्रह स्ट्रॉन्ग करते हैं। गुरु क्या है? गुरु आपके टीचर। टीचर कौन है? जैसे कि मैंने कहा, हमारे संसार की प्रथम टीचर हमारी माँ होती है। गुरु ग्रह को माँ की सेवा करके भी ठीक किया जा सकता है। दूसरे जो हमारे टीचर होते हैं, जो हमारे स्कूल के टीचर्स होते हैं, आप उनको रिगार्ड दें, उनको ब्लेसिंग्स भेजें, शुभ भावनाएं भेजें, उनको पॉजिटिव वाइब्रेशन भेजें। ऐसा नहीं है कि आज हम उनके साथ कनेक्टेड नहीं है तो हम ये नहीं कर सकते। आप कहीं पे भी बैठ के कुछ भी कर सकते हैं। आप जब फील करते हैं, जब आप ये बात मान लेते हैं, तो वो यूनिवर्स मैनिफेस्ट करना शुरू कर देता है, वो यूनिवर्स ट्रांसफ़र करना शुरू कर देता है। और यकीन मानिए, जो आज से हज़ारों साल पहले चलती थी टेलीपैथी, वो आज भी चलती है, वो कहीं नहीं गई, हमने उसको यूज़ करना बंद कर दिया है। आप टेलीपैथी के थ्रू अपने सारे नियर एंड डियर को बेस्ट विशेस भेजिए। उसके बाद देखिए कि आपकी लाइफ में जो जो हर्डल्स थे, जो जो रुकावटें थी, वो किस तरह से वैनिश होनी शुरू हो जाएंगी, गायब होनी शुरू हो जाएंगी।
बहुत सुंदर। ये तो भी आपने रिलेशन के थ्रू बताया कि हम अपने इन रिलेशंस को अच्छा रखेंगे तो इस तरीके से हमारे ग्रह हमारे जीवन में अच्छा परिणाम देंगे।
जी।
लेकिन हम ये भी देखते हैं कि अक्सर जब हमारे जीवन में कोई प्रॉब्लम्स चल रही होती है तो हमें रत्न धारण करने के लिए भी कहा जाता है। तो क्या रत्न भी हमारे ग्रहों को बलवान बनाते हैं?
जी हाँ, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। रत्न भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जैसा कि मैं कह रही हूँ, हम पूरा इस सृष्टि के साथ मर्ज हैं। हमारी उत्पत्ति सृष्टि से हुई है और ये रत्न भी उसी में आते हैं। रत्न के पास भी अपनी प्रॉपर्टी है उसको एनर्जी देने के लिए, वीक प्लैनेट्स को एनर्जी देने के लिए। जैसे कि हम बुध की बात करें, यदि हमारा बुध ग्रह से हमें शुभ परिणाम लेने हैं तो हमें पन्ना धारण करना चाहिए ताकि हमारे बुध ग्रह के शुभ परिणामों में बढ़ोतरी हो जाए। और यदि हमें सूर्य से शुभ परिणाम लेने हैं तो हमें रूबी धारण करना चाहिए ताकि सूर्य ग्रह में बढ़ोतरी हो जाए। इसी तरह से और अन्य ग्रहों के अन्य अन्य रत्न हैं जिनको हम धारण करके उनके शुभ परिणामों में बढ़ोतरी ले सकते हैं।
बिल्कुल, बहुत सुंदर जानकारी आज हमने इस कार्यक्रम के माध्यम से प्राप्त की। लेकिन अब कार्यक्रम के अंत में मैं आपसे टिप ऑफ द डे जानना चाहूंगी, एक विशेष उपाय जिसे हर कोई अपना के अपने जीवन को खुशहाल रूप में जी सकता है।
देखिए, विशेष उपाय तो ये है, मैं ये कहूँगी जितना मैंने अभी तक ज्ञान अर्जित किया है, जितना मैं समझ पाई हूँ, अगर आप अपना जीवन अपने स्वधर्म में रहकर बिताते हैं, स्वधर्म से मेरा मतलब ये है कि आपको जो कार्य दिया गया है, चाहे आप ऑफिस में हैं, चाहे आप स्कूल में हैं, चाहे आप घर में हैं, चाहे आप जीवन के किसी भी क्षेत्र में हैं, आपको जो कार्य दिया गया है आप उस कार्य को सही तरीके से करें और पूरा करें बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, तो आप अपना जीवन अच्छे से बिता सकते हैं। क्योंकि जब आप कोई कार्य स्वधर्म में रहकर करते हैं तो उसका कर्मा क्रिएट होना बंद हो जाता है, पीछे का जो कर्मा लॉग होता है वो कट जाता है, तो जो आने वाला कर्मा होता है, जो आने वाला जीवन होता है, उसमें नई कहानी बनती है। अब जो पीछे से बनी नहीं वो आपको आगे मिलेगी नहीं, अभी जो क्रिएट हुआ नहीं वो भी कट जाएगा, तो इनडायरेक्टली ये आपको मोक्ष की तरफ ले जाता है।
बिल्कुल।
ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है, मैं समझाने लगूंगी तो मुझे लगता नहीं है, पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा इसमें, लेकिन शॉर्ट फॉर्म में आप ये समझ जाइए।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप स्टडी अच्छे से कीजिए, जिसके आपके रिजल्ट्स आपको मिलेंगे फ्यूचर में। अगर आप टीचर हैं तो आप अच्छे से पूरा ज्ञान दीजिए अपने स्टूडेंट को, ताकि वो आगे ग्रो कर सके। और यकीन मानिए वो जब ग्रो करेगा तो उसकी ब्लेसिंग्स, उसकी एनर्जी आपके पास वापस आएगी। आप एम्प्लॉय हैं तो आप पूरी ईमानदारी से अपने बॉस के लिए, अपने सीनियर के लिए काम कीजिए। जितना उन्होंने दिया है उतना ईमानदारी से कीजिए, ताकि कंपनी ग्रो करे, और कंपनी ग्रो करेगी तो आपकी भी ग्रोथ होगी। और अगर आप एम्प्लॉयर हैं तो आपका पहला कार्य बनता है कि आप अपने एम्प्लॉयज़ की टेक केयर करें।
चलिए।
अगर आपके एम्प्लॉयज़ ठीक रहेंगे तभी वो आपके लिए काम करेंगे, आपकी कंपनी को ग्रोथ दे पाएंगे।
चलिए, बहुत ही सुंदर जानकारी हमने आपसे आज प्राप्त की है इस कार्यक्रम के माध्यम से। देखिए दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से आज हमने आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की है, तो इन बातों को आप अपने जीवन में ज़रूर अपना के देखिएगा, आपको लाभ अवश्य ही मिलेगा। चलिए, इसी के साथ कार्यक्रम में वक्त हो चला है विराम देने का। इस कार्यक्रम को मैम आप हमारे साथ जुड़ी, इतनी कीमती जानकारी दी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
नमस्कार दर्शकों।
नमस्कार।
आप हमारे santvani channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।